नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 29 इयर्स और 5 मंथ की है। इनके कुछ सवाल है और एक सवाल तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है जो रेयर में आया है। फर्स्ट इन्होंने पूछा है, जो लास्ट सवाल है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। Career out of 3 option, sitting, uh, settling in Canada, business with papa and continuing with the job, what will work out and when. आप बहुत निकट भविष्य में ही विदेश चले जाओगे। अब वो पता नहीं चलता आप कनाडा जाओगे, यूएस जाओगे या यूरोप जाओगे या अफ्रीका जाओगे। आपका जीवन भर विदेश से धन प्राप्ति का योग लिखा हुआ है। तो बहुत शॉर्ट पीरियड में ही आप निकल जाओगे यहाँ से, इंडिया से। ये दिख रहा है आपके हाथ में। I wish to get married to have partner to share, when can this happen? This is very much related to my career, getting, getting stable, stabilize, so both question are related. आपके हाथ में, अब आपके पापा के साथ कंपैरिजन करते हैं जो इसके पहले ही एनालिसिस किया था, साइन है, सब कुछ है, पर धन रेखा में मजबूती नहीं थी। तो आपके भी धन रेखा में मजबूती नहीं है। मैं वो एनालिसिस में कैसे कैसे मजबूती आ रही है और कब आ रही है वो मैं बताऊंगा। और आपके हाथ में निश्चित सफलता लिखी हुई है, कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी आप सफलता पाते जाओगे और बहुत कुछ आपको एनालिसिस के अंदर पता चल जाएगा। How will be married life, कोई मैरिड लाइफ में कोई तकलीफ नहीं है, काफ़ी उत्तम रहेगी। और चौथा सवाल है इनका, how and will when will I grow in career. आप 100% कैरियर में ग्रो करोगे। एनालिसिस पर भी ट्रस्ट करो, मैं आऊँगा, ये सारे प्रश्नों के जवाब आपको मिल जाएंगे। नहीं लिखा होता तो भी मिल जाता आपको। हाँ, ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है। Why I am so slow, why I have struggle for everything and thing don't, uh, do not happen easily, why there is a slowness. और ये थोड़ी स्पेलिंग डिस्टिंक्ट इन एवरीथिंग, यानी ये कहना चाह रहे हैं कि मेरे जीवन में स्लो क्यों हो रहा है और रुक कर क्यों होता है। आपके हाथ में शुभ साइन है, सब कुछ है, पर आपको धन रेखा भी मजबूत नहीं मिली। जैसे आपके पापा के हाथ में धन रेखा मजबूत नहीं थी तब तक चाहिए वैसा ग्रोथ नहीं था, वैसे आपके साथ हो रहा है। आपको भी सफलता मिलेगी, कोई चिंता की जरूरत नहीं है। I always lack of energy, enthusiasm in learning new thing. Peoples don't take me seriously because I am not over street smart.
I am simple in my approach and hotel industry want people who are fast. This is the leading understanding under rating and no progression. When will thing change. मेरी इंग्लिश कमज़ोर है, कोई मिस्टेक हो पढ़ने में तो संभाल लेना, मैं भावार्थ सही बता दूंगा। जो लाइफ स्लो रहती है, यानी जिस जो फास्ट नहीं होता, वो जनरली मैंने देखा है शनि पर्वत जरा सा उभार होता है। आपके साथ ऐसा भी होता होगा, आपको ऑलवेज शरीर टूटता हुआ महसूस होता होगा। जैसे आप जिम तो गए हो कि नहीं मुझे मालूम नहीं, पर तीन चार दिन पाँच दिन कंटिन्यू जिम जाओ और दो दिन छुट्टी ले लो, तो जो दूसरे दिन, जो छुट्टी के दूसरे दिन जैसा शरीर टूटता है वैसा आपका शरीर अंदर से टूटते रहता है, जिनका शनि उभार रहता है। और वो लोग स्लो भी होते हैं और जीवन में हमेशा नेगेटिव सोचते रहते हैं जीवन के बारे में, ये भी इनमें खासियत रहती है। तो ये शनि पर्वत के वजह से आपके जीवन में है, पर आपको बहुत अच्छा यश भी मिलेगा, बहुत अच्छी सफलता भी मिलेगी, कोई चिंता की जरूरत। हाँ, अरबों वाले, अरबों वाला हाथ नहीं है, पर बहुत बड़े उच्च मध्यम वर्ग में आप गिने जाओगे, इस तरह की सफलता आपको मिलेगी। कहीं चिंता करने की जरूरत नहीं है, समय समय का काम करेगा और वो कैसे कैसे होगा वो मैं एनालिसिस में आपको बताऊंगा। ये अच्छे अच्छे सवाल पूछने के लिए आपका बहुत बहुत, यानी अच्छा लगता हमें भी, कोई इंटरेस्टिंग टाइप से कोई लिखता है तो। खैर व्यक्ति के जीवन में जो होता है, जो फेस करता है वो लिखता है, तो कोई बुरी बात नहीं है। आपके लिए विदेश में ही योग बना हुआ है, वो मैं भी एनालिसिस में परफेक्ट बताऊंगा आपको कि कैसे किस कारणों से बना हुआ है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में धनुष आकार या सीधा सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। मैं आपको सलाह दूंगा, सेल्स और मार्केटिंग में क्यों नहीं जाते होटल लाइन में? आपका हाथ रेक्टेंगल हाथ है, सेल्स और मार्केटिंग में आप परफेक्ट बैठोगे आप। अब आपने जो सवाल पूछा स्लोनेस का, ये देखिए आपका शनि पर्वत उभार वाला है, ये आपको शरीर में आलस्य देता है और स्लो काम करवाता है। अब इसका कोई उपाय भी नहीं, पर आपकी तकदीर जैसे जैसे बढ़ती जाएगी पैसा और सफलता मिलते जाएगी। मैंने इससे भी लोग जिनका पैसा लिखा रहता है, सफलता लिखी रहती है, बेडरूम में बैठ के भी करोड़ों रुपया कमाते, ऐसे लोग भी देखे, कोई काम नहीं करते पर फिर भी पैसा आता है, तकदीर देती है पैसा, तो कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। कैरियर में सफलता आपकी लिखी हुई है।
ये चौड़ाई भी है तो मेहनती भी होंगे आप। फर्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता है। सेकंड फैलेंज जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहे। और ये मांसल कम है तो कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर व्यक्ति का रहता है। उंगलियाँ छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या तो ज़्यादा रहेगी, पर ये जो उंगलियों के फैलेंज बड़े होते हैं तो ये ओवर थिंकिंग यानी एनालिटिकल होते हैं। ये भी एक कारण होता है स्लो होने का। कोई वस्तु आई पर फिर भी आप इतने एनालिटिक होकर भी आप फास्ट निर्णय लोगे, उसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो ये व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव देती है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो आप लोगे और जीवन का आनंद भी लोगे आप। ये उंगली थोड़ी सी छोटी रह रही है तो ऐसे लोग डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, उसमें 10 से 15 प्रतिशत कमज़ोर रहोगे। अब आपके इंक लगे हुए पाम पर ही चलते हैं। बुध पर्वत पर बहुत सारी खड़ी लाइन है। ये व्यक्ति को सुंदरता देती है, बिजनेस माइंडेड देती है और बुध पर्वत भी अच्छा है, तो कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं। दो चार भाषाओं का जानकार भी होता है व्यक्ति। अब आपके हाथ में देखिए, मैं एक स्टार दिखाता हूँ, क्लोजअप में ज़्यादा अच्छी तरह से मैं बताऊंगा। आपको यश भी मिलेगा, यानी फेम भी मिलेगी। आजकल बच्चे हिंदी मीडियम में पढ़ते नहीं, तो वो यश के बारे में न जाने, समझते होंगे कि नहीं पता नहीं। एक साइन यहाँ पर है आपके, एक यहाँ पर है, दो, एक यहाँ पर भी है, तीन। ये तीन साइन है तो बड़ी बड़ी नहीं है पर है। तीन तो यहाँ पर ही है, चौथी यहाँ पर है, चार, और ये पांच।
और यहाँ पर देखिए यश वाली साइन भी ये बाकायदा एक काफ़ी अच्छा स्टार बना हुआ है आपके हाथ में, तो आपको फेम भी मिलेगी, कहीं पर भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और कोई साइन है कि नहीं देखते, बस इतनी साइनें हैं। और बाकी के जो दूसरी साइन है उसके बारे में बता दूं। ये ट्रायंगल आपके मन की सारी लगभग इच्छाएं पूरी करवाएगा जीवन में। ये जो स्क्वायर साइनें बनती है ये मल्टी सिटी का भी काम आपको जीवन में करवाएंगे और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह रहोगे, आसपास के लोगों को लगेगा इनके जीवन में तो बल्ले बल्ले है। और कहीं पर बड़ा स्टार होगा तो इंटरनेशनल लेवल का काम करवाएगा आपको। अब आपके नॉर्मल पाम पर वापस चलते हैं। ये पार्ट जिसका भी उभार हो तो उसे सुबह उठने में थोड़ा आलस्य तो फील होता ही है। और शनि पर्वत, ये आपने उंगली थोड़ी सी पीछे रखी है, इसके लिए यहाँ पर नॉर्मल लग रहा है, पर वो जो पूरे हाथ का फोटो था उसमें ये उभार है ही है। और ये पुश्तैनी ज़मीन जायदाद, इस तरह के स्क्वायर व्यक्ति को पुश्तैनी ज़मीन जायदाद दिलाते। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, इतने सारे स्क्वायर है। आपको भरपूर पुश्तैनी ज़मीन जायदाद का लाभ मिलेगा, यानी आपके फादर अच्छी खासी प्रॉपर्टी जमा करके जाने वाले। अब चलते जुपिटर माउंट। आपका जुपिटर माउंट काफ़ी उत्तम है, तो सांसारिक और पारिवारिक सुख काफ़ी अच्छा मिलेगा, कोई उसमें दो राय नहीं है। ये स्क्वायर, ये व्यक्ति को बत्तीस के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी दिलवाता है और छत्तीस साल में व्यक्ति अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। बोलने के कार्य में व्यक्ति महारत हासिल करता है। कंटिन्यू चलने वाले लाइन है, ये कंटिन्यू प्रोग्रेस देगी आपको।
एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पाँच लाइन। ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट होंगे आपके जीवन में। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाएगा। सेवा भावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति को मिलते हैं। अब ये जुपिटर माउंट जब बड़ा होता है, इनके फादर में भी यही है कंडीशन। ये खाने के शौकीन होते हैं, उसकी वजह से थोड़ा सा शरीर ज़्यादा रहता है, यानी मोटा रहता है। किसी की सुनने की आदत नहीं होती है, सुनाने की आदत होती है, ये माइनस पॉइंट रहता है। पर आपको आगे चलकर इज्जत भरपूर मिलेगी इस जुपिटर माउंट के कारण। अंदरूनी मंगल भी काफ़ी अच्छा है, तो शारीरिक ऊर्जा व्यवस्थित रहेगी आपके जीवन में। बाहरी मंगल भी अच्छा है, जब किसी से मिलोगे एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करेगा। अब आपने पूछा कनाडा वाला प्रश्न, कौन से देश में जाओगे उतना ज्ञान मेरे पास नहीं है, पर आप विदेश जाओगे उसका कारण अभी भी देखो, आपकी ये जीवन रेखा आप जहाँ रह रहे हो वहाँ से दूर आपको लेकर गई है। चंद्र पर जाने वाली रेखा और साथ में यहाँ पर बहुत बड़ा ट्रायंगल भी बना हुआ आपके हाथ में। ये व्यक्ति को कवि बनाता है या विदेश से धन प्राप्ति की ओर लेकर जाता है, विदेश से धन प्राप्त करवाता है। और यह आपकी फेट लाइन देखिए, ये पूरी सूर्य पर्वत की ओर ही जा रही है। तो ऐसे लोग हंड्रेड परसेंट विदेश से ही धन प्राप्त करते हैं और videsh settlement बहुत आसानी से होता है। आपने जो फोकस रखा उसी पर कायम रहिए। और ये जो लाइन है, ज़्यादा लाइन हो तो व्यक्ति को एसिडिटी का प्रॉब्लम रहता है। कहीं ना कहीं थोड़े से नेचर प्रेमी तो होंगे आप। ये जो बवंडर बनता है, इसमें इस तरह का व्यक्ति को, इस तरह की साइन वाले व्यक्ति को नेचर बहुत पसंद आता है। जंगलों में जाना, जंगलों में रहना, इस तरह की कंडीशन रहती है। और चंद्र पर्वत बहुत अच्छा है, पानी अच्छा लगता होगा, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है। ये सारा लाभ व्यक्ति को प्राप्त होता है। बहुत अच्छे परचेसर भी होते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी लाइनें ज़्यादा है, मैं ये उपाय दे दूंगा। इसके कारण कहीं ना कहीं ऐसा लगता है जैसे बंधन में जीवन लोखंड की जंजीरों से बांध के रखा है, इस तरह की फीलिंग आती है। मैं इसका उपाय दे दूंगा, बहुत आसान उपाय है।
अब चलते आपके हृदय रेखा पर। हृदय रेखा में देखिए तीन फोर्क बन रहे हैं। बहुत आसानी से आप अपनी बातों को सामने वाले को समझा पाओगे। और ये जो लाइनें निकलती है सेवाभावी स्वभाव की ओर इशारा जाता है। मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा दोगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और फ्लट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। हाँ, हृदय रेखा थोड़ी सी जैसे उम्र बढ़ेगी छत्तीस के आसपास से काम का बोझा बढ़ जाएगा, आपाधापी लगी रहेगी। पर्सनल जीवन इतना उत्तम थर्टी सिक्स के बाद नहीं जी पाओगे। पैसा रहेगा पर बहुत ज़्यादा उत्तम तरीके से नहीं जी पाओगे, क्योंकि काम का लोड ज़्यादा रहता है व्यक्ति पर, कोई ना कोई आपाधापी लगी रहती है। अब आपने जब पहली बार एनालिसिस करवाया तो उस समय लग रहा था कि ये बंधन योग है, क्योंकि इतने साफ फोटो आप दे नहीं पाए थे। पर आज काफ़ी उत्तम फोटो दिया आपको, कोई बंधन योग नहीं है। हाँ, इधर से ये माइंड लाइन आई और यहाँ से ये दूसरी माइंड लाइन निकल रही है। तो ऐसे लोग प्लानिंग भरपूर बनाते हैं और ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पे रहती है, इम्प्लीमेंट नहीं होती। और ये सीधी चलकर यहाँ तक जा रही है, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ज़्यादा प्रेशर प्रेशर आता होगा तो गुस्सा आता होगा। इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट इस माइंड लाइन में नहीं है। हाँ, एक जगह पर ये जो पैरेलल लाइन चलेगी आपको, ये यव साइन नहीं है, पर ये पीरियड में थोड़ा सा प्रेशर आएगा आपके जीवन में। ये लगभग थर्टी थ्री या थर्टी फोर से लेकर फोर्टी टू तक या फोर्टी तक थोड़ा सा जीवन प्रेशर में रहेगा। ये पर यव साइन नहीं है तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और ये लाइन आपको प्लानिंग भरपूर करते होंगे आप, और ज़्यादातर दिमाग में ही रहते होंगे प्लानिंग। हाँ, ये टूट नहीं रही है, ये अलग से निकल रही है, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं आता। अब आपकी जीवन रेखा पर हम पहले शादी वाला प्रश्न देखते हैं। ये देखिए, ये लाइन आपकी शादी कराएगी और इसके बीच में देखिए आपके जीवन में दो बदलाव ऑलरेडी आ चुके होंगे, या एक तो पक्का ये व्यक्ति को पॉजिटिव बदलाव दिलाता है जब जीवन रेखा इस तरह से चलती है। और आप बहुत जल्द लगभग विदेश चले जाओगे, इस लाइन को देखकर मुझे लग रहा है, क्योंकि ये लाइन चली और यहाँ से दूसरी लाइन निकल रही है, और ये लाइन आपकी इकतीस बत्तीस में धूमधाम से शादी कराएगी। उसको देखिए, मैं अच्छी तरह से आपका क्लोजअप भी मैंने मंगाया था, उसमें दिखाता हूँ आपको।
ये देखिए clear cut line mind line को छू रही है और ये माइंड लाइन है। उसके बाद एक राहु रेखा आएगी, ये ये आपको थर्टी सेवन में परेशान करेगी। उसके बाद एक राहु रेखा आएगी forty three, forty five, forty seven, forty nine और फिफ्टी थ्री और ये फिफ्टी फाइव। इतनी राहु रेखाएं आपको परेशान करेगी। पर ये तो हो गया माइनस पॉइंट। पर इसी पीरियड में देखिए प्रोग्रेस लाइन भी है। एक प्रोग्रेस लाइन थर्टी नाइन के आसपास है और यहाँ से ये अगर मैं फोर्टी थ्री पकड़ूँ तो ये फोर्टी फाइव के आसपास से जो प्रोग्रेस लाइनें चालू हो रही है। जैसे जैसे बुढ़ापा आते जाएगा आपको प्रोग्रेस मिलते जाएगी। ये इतनी सारी बड़ी बड़ी प्रोग्रेस लाइनें आपके हाथ में है, तो कहीं घबराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, बहुत बड़ी फिश साइन है आपके हाथ में नहीं है, बहुत ज़्यादा पैसा कमाओगे ऐसा भी नहीं है, पर उच्च मध्यम वर्ग से अच्छा पैसा कमाओगे उसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। तो ये राहु रेखा भी ऐसी कोई हैवी नहीं है। और आप विदेश में रहोगे, जिस देश की बात कर रहे हो वहाँ तो कोई तकलीफ नहीं आएगी आपको। और एक बदलाव आपके जीवन में यहाँ पर भी आएगा थर्टी एट थर्टी नाइन में, यहाँ पर भी हो सकता है कोई दूसरा देश बदल लो, क्योंकि ये बदलाव में व्यक्ति या तो घर बदलता है या शहर बदलता है या देश बदलता है, तीन में से कोई ना कोई एक वस्तु होती है। और जीवन रेखा उत्तम तरीके से चंद्र पर्वत पर जा रही है और ये यात्रा भरपूर करवाएगी आपको। अब आपके प्रश्न का जवाब मैं यहाँ से ही देता हूँ। इसके पहले देखिए, ये आपका 28 का कट, 28 के कट के पहले आपकी जी धन रेखा कहीं पर दिख रही है इंक लगने के बाद, तो प्रोग्रेस कहाँ से मिलेगी आपको? साइने है पर एकदम धुंधली सी धन रेखा है, तो पॉसिबल ही नहीं है। ये कट के बाद एक ये एक और कट, ये लगभग 29 के आसपास का एक कट समझो आप, और ये 27 का कट पकड़ लो। और इसके बाद धीरे धीरे धन रेखा उत्तम हो रही है और बहुत अच्छी उत्तम हो रही है 36 के आसपास से।
तो जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी वैसे आपको प्रोग्रेस मिलती जाएगी। सेकंड चीज़ देखें तो ये जब भी कट आएंगे तब कोई ना कोई जॉब से रिलेटेड या कोई ना कोई रुकावटें आपको आएगी, या आपको दो तीन साल में कहीं ना कहीं प्रेशर आएगा या कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आता रहेगा, थोड़े से पैसे खर्च होंगे आपके जीवन के। उसके बाद ऐसे मेजर कट नहीं है आपके हाथ में, ये भी कट नहीं है, कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट होगा फोर्टी नाइन के आसपास। अब आपकी धन रेखा की चाल देखते हैं। ये देखिए यहाँ पर पूरा धुंधलापन है और एक्चुअल में देखा जाए तो यहाँ पर भी धुंधलापन है, पर इस रेखा को देखें तो यहाँ से बदलाव दिख रहा है आपके जीवन में। हो सकता है आप थर्टी थ्री के आसपास विदेश चले जाओ और यहाँ से ये रेखा चली और अप टू एंड तक जा रही है। और इस तरह की धन रेखा अगर इंडिया में रहोगे तो खर्च का पैमाना ज़्यादा रहेगा, मैं इसका उपाय दे दूंगा, पर वहाँ रहोगे तो इतनी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अप टू एंड तक जा रही है क्योंकि ये थोड़ी सी फैली हुई है अप टू forty one, forty two के से लेकर फोर्टी सिक्स तक, पर साथ में पैरेलल दूसरी लाइन है तो कहीं ना कहीं से इनकम आपको आती रहेगी और उसके बाद कोई तकलीफ वाला काम ही नहीं है। पर खर्च का पैमाना ऑलवेज ज़्यादा रहेगा आपके जीवन में। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।